लेकिन सोचिए कि कोई लड़का जो इतने कम उम्र का हो, पहले से शादीशुदा हो, ऐसा इनकी जिंदगी में क्या हो गया कि दोबारा से एक लड़की से शादी करनी पड़ी। और दोस्तों, जब दूसरी शादी होती है, आप शादीशुदा होंगे तो आपके पति अगर किसी पराई लड़की को देख भी लेते होंगे तो घर में झगड़ा हो जाता होगा। आप शादीशुदा होंगे और फेसबुक पर किसी लड़की को आपके पति लाइक भी कर देते होंगे तो झगड़ा हो जाता होगा भैया। लेकिन सोचिए कि यहाँ पे साक्षात एक लड़की से शादी करवा दिया, वो भी उदन ठाकुर जी की पहली पत्नी ने अपने पति का दूसरी लड़की से शादी करवा दिया गया। और इसीलिए ये शादी यूनिक है, क्योंकि इस तरह के मामले बहुत कम होते हैं। क्योंकि भैया पहली पत्नी रहते हुए किसी दूसरी लड़की से भैया चक्रो चला तो संबंध में टूट जाता है, मारपीट हो जाता है, तलाक हो जाता है, अब बहुत तरह का दिक्कत होता है। ये सब चीज़ लड़का लोग समझते होंगे। लेकिन परिस्थिति क्या ऐसी बन गई उदन ठाकुर जी कि आपकी पहली पत्नी भी सुंदर है, अच्छी है, हैं? इतने अच्छे से बात कर रही है, फिर ऐसा क्या हुआ उदन ठाकुर जी कि दूसरी शादी आपको करनी पड़ी?
हमको शादी के चार साल हो गया है।
अच्छा।
ना अभी तक खाना बनाने आया है, ना घर का कोई काम करता है, ना पैसा बूझने आता है, ना ठीक से रहता है।
अच्छा। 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 अच्छा।
हमको कोई तरह के संतुष्ट नहीं किया है।
अच्छा।
एक घर वाला घर वाली में जो होता है वो सब बाहर जाके सबको बता देता है।
अच्छा। अच्छा। तो एक चीज़ हमको उदन ठाकुर जी जिस तरह से बता रहे हैं कि ना खाना बनाने का लूर है, ना कपड़ा पहनने का लूर है, ना नहाने का, ना घर के किसी काम का लूर नहीं है। उसके बाद जो इंटरनल संबंध होता है वो भी बाहर में जाके ही बता देती। काहे बता देती थी? आप जानते हैं, ये जवाब नहीं देंगे, काहे कि इनको बोलने का भी लूर नहीं है।
नहीं है।
इसीलिए कि मानसिक रूप से थोड़ा सा, ये मानसिक रूप से थोड़ा सा कह सकते हैं कि कमजोर है और मानसिक रूप से हल्का है, जिस वजह से इनका खाना, इनका कपड़ा, इनका भोजन, नहाना सब चीज़ आप ही करते थे।
हाँ, सब कुछ हम ही करते थे।
साड़ी उड़ी भी आप ही पहनाते थे, बहन पहनाती थी।
नहीं, बहन बहन पहनाते थे, नहीं तो मम्मी।
तो चार साल पहले जब आपकी शादी हुई थी तो क्या आपको उस समय पता नहीं था कि लड़की मंद बुद्धि है?
उस समय से हम कह रहे हैं इसको माए बाप को, बोलता है कि जितना शादी करना है कर लीजिए, हम लोग कुछ नहीं करेंगे।
अच्छा।
आज शादी की है तो हम लोग को बोला जहाँ मिलेगा तहाँ उड़ा देंगे।
अच्छा, मतलब जब आपको पता चला कि आपकी पत्नी मंद बुद्धि है, ससुराल में बोले तो वो बोला कि भैया आप दूसरा शादी कर सकते हैं, हाँ।
हाँ।
हमारी लड़की में कमी है।
हाँ।
और आज जब आप लीगली शादी किए हैं कोर्ट से, हाँ। तो क्या बोला, उड़ा देंगे।
हाँ, बोला जहाँ मिलेगा वहाँ उड़ा देंगे। हमारे बेटी को किडनैप कर लिया ताकि हम लड़की लड़की को सबके सामने में लेके आए।
थोड़ा सा बोलिएगा, आपकी, आपके पति शादी किए हैं, आपको दिखतो है इसमें?
आप खुशी से शादी करवाए हैं?
हाँ।
आए? आपको किडनैपर उडनैप कोई किया है? नहीं ना किया है? ये दोनों शादी किए हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं ना है?
नहीं।
खुश हैं आप? आए? आ देखिए भैया, ये खुश हैं पूरा, इनको कोई दिक्कत नहीं है। काहे कि जो पति मंद बुद्धि रहते हुए भी, अब सोचिए ना कि आपको ऐसी लड़की से शादी हो जाता, वैसे इनका पूरा सम्मान है लड़की के नाते, और सम्मान इनका भी है कि इनका पूरा काम किए चार साल तक। लेकिन सोचिए कि एक पति का भी बहुत सारा जज्बाती ख्वाहिश होता है, शारीरिक ख्वाहिश होता है, ये आपको नहीं मिल पा रहा था।
नहीं और कुछ दिन के बाद लड़की हुआ उसको दूध नहीं पिलाती थी वो मर गया दस दिन के बाद।
हुँ? बहुत दुखद चीज है भैया, दूध पिलाने का भी लूट नहीं।
नहीं हमारे बहन बोले कि ये मेरा लड़की मुझे दे दो आपसे नहीं होता है तो।
हाँ,
तो इसने दूध पिलाना ही छोड़ दिया।
दूध पिलाना छोड़ दिया, बच्चा मर गया।
हाँ इसको मार दिया। हाँ कितनों हम लोग बोले नहीं पिलाया दूध ये।
अच्छा,
मर गया तब भी इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
बहुत सारा कहानी है भैया, और दस मिनट के वीडियो में सब चीज़ बताना मुश्किल है, इसीलिए कि समझ लीजिए कि अपने बच्चा को इनके मुताबिक दूध भी नहीं पिला सकती थी। तो भैया इनको कहीं ना कहीं वो सारा जो मान लीजिए एक लड़का है, बाहर जा जाके पैसों कमाएगा, घरों संभालेगा, सारा चीज़ देखेगा, तब ना एक घर चलेगा। अभी पत्नी के पीछे चौबीस घंटा लगे रहते थे क्या?
नहीं चौबीस घंटा लगेंगे तो कमा के कौन खिलाएगा इसको?
तो तो छोड़ के जाते थे तो दिक्कत होता था, बाहर चल जाती थी इधर उधर।
हाँ छोड़ के जाते थे तो घर का काम कोई नहीं करता मम्मी पापा को भी गंजन करता है ये। खाना बना के खिलाती है मम्मी पापा।
तो इनको आप प्यार करते हैं सो बताइए,
हाँ हम रखेंगे ज़िंदगी भर रखेंगे इसको।
छोड़िएगा नहीं ना?
नहीं कभी नहीं छोड़ेंगे।
इनसे प्यार करते हैं आप पति से? मानते हैं आपको? हाँ बोल रहे हैं, मानते हैं भैया, जितना ही बोलना है बोल रहे हैं, लेकिन परिस्थिति स्थिति ऐसी है कि इनके जीवन में दूसरी पत्नी की जरूरत थी, और जरूरत इसलिए थी क्योंकि पहली पत्नी के सहमति से, क्योंकि बहुत सारा चीज इनके जीवन में अधूरा रह गया, बच्चा तक इनका मर गया क्योंकि पत्नी नहीं कर पाती थी। अब सोचिए बाहर में पैसा कमाएंगे, तब तक घरे से निकल गई, दिखते हो गया, किधर चलिए गई, कोई भागिए गया, तो भैया एक आदमी चाहिए कि नहीं घर में देखने के लिए। इसीलिए एक लड़की से इनकी शादी करवाई गई। उस लड़की से भी आपको मिलवाते हैं। क्या नाम है आपका?
रोशनी कुमारी।
थोड़ा जोर से बोलिएगा।
रोशनी कुमारी।
रोशनी जी, बगल में ठाकुर जी हैं, पहले से शादीशुदा है, और कोई भी लड़की चाहती है कि हमारा शादी किसी लड़का से हो, हाँ, सपनों के राजकुमार से हो, आखिर इनसे शादी आप क्यों किए?
हम अपने राज़ी मंदी से किए हैं, खुशी से किए हैं।
उसी से किए।
हाँ।
लड़का पसंद है आपको?
हाँ पसंद है।
हाँ? पसंद है? हाँ?
जी।
अच्छा, जैसे जैसे इनकी पहले से पत्नी है, ऐसा हाँ?
कुछ जानते हुए किए हैं, सब कुछ पता था।
मतलब आपको पता है कि इनकी पत्नी को कोई लूर नहीं है। आए आपको दो दो जिम्मेवारी उठानी पड़ेगी, एक पति का जिम्मेवारी, एक इन इनकी पहली पत्नी का जिम्मेवारी, घर का जिम्मेवारी, आगे आपका परिवार बढ़ेगा। इतना जिम्मेवारी उठाने के लिए आप तैयार हैं?
हाँ तैयार है।
हुँ?
तैयार है।
तैयार है। अच्छा, अमूमन जो शादी ब्याह होता है ना भैया, तो बहुत मन में लड्डू फूटता है, बहुत तरह का खुशी होता है कि बाजा बजेगा, बाराती सजेगा, लड़का मंडप पे बैठेगा, है कि नहीं, जयमाला होगा, ये सारा चीज होता है, बिदागरी होगा, फिर घर में आएगा, विध होगा, बाद होगा। लेकिन रोशनी जी के किस्मत में ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ था। और दिक्कत यह है कि रोशनी जी की शादी अभी कोर्ट में हो गई, लेकिन भैया शादी के बाद बिदागरी होके लोग घर जाता है, बहुत तरह का चीजें, बहुत तरह की बातें होती है। लेकिन रोशनी जी यहाँ से घर जाएंगी तो सोचिए कि शादी के बाद लोग घर जाने के बाद इनके साथ बहुत गलत तरह का चीज हो सकता है, जैसे कि इनको मारा पीटा जा सकता है, इनकी हत्या हो सकती है, इनको घर में बंद किया जा सकता है, इन पे जुर्माना किया जा सकता है, पंचायती बैठाया जा सकता है। अब भैया ऐसी शादी जिसके बाद खुशी मिलवे नहीं करे, तो भैया इस शादी करने का क्या फायदा हुआ? आपको तो अभी बहुत दिक्कत होने वाला है आगे, समाज वाले परेशान करना चाहते हैं ना आपको।
कोई फ़र्क नहीं पड़ता है मेरा अपना लोग सही है तो दूसरे से कोई मतलब नहीं है मुझे।
मतलब आपके पति अगर आपके साथ हैं, आपका साथ निभा रहे हैं, तो दुनिया कुछ भी करे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सारा चीज झेल लेंगे।
नहीं फ़र्क पड़ता है। ठीक है हम सब कुछ झेल लेंगे।
अच्छा, इनसे पहली बार आप कब मिले थे, कितना दिन पहले, कुछ बताइए?
दो साल पहले।
दो साल पहले मिले थे। कहाँ पे? अच्छा, इतना नहीं पूछेंगे, मतलब दो साल पहले मिले थे तो आप लोगों में दो पहले से प्यार था?
जी देखे थे।
हाँ?
बातचीत चल रही थी दोनों।
चल पहले से था आप लोगों में हम्म?
हाँ पहले था। हाँ।
तो ये प्यार को शादी तक पहुंचने में दो साल का है लग गया रोशनी जी?
उधर से फाइनल नहीं मिल रहा था जवाब।
इधर इनके तरफ से?
हाँ।
अच्छा।
हम कल हम दो साल से कह रहे हैं हम शादी करना है शादी करना है। तो बोल सीधा बोलता है शादी कर लीजिए कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
हमको पता है हमारे बहन ऐसे वैसे है।
हम्म।
हम बोले हमारे घर में गार्जियन की ज़रूरत हाँ।
आपका साला? हम्म।
हम बोले हमारे घर में गार्जियन की ज़रूरत है हमारे माई बाप बूढ़े हो गए हैं उनसे घर नहीं चल रहा है।
हाँ।
हमको एक फैमिली चाहिए जो घर चला सके।
हाँ।
तो बोलता है ठीक है शादी कर लीजिए कोई बात नहीं। वो उसने बोला ठीक है शादी कर लीजिए उसके बाद हम इधर शादी किए हैं।
हाँ हाँ।
और आज आज जाकर मुकर रहे कि हम नहीं बोले हैं।
हाँ।
ऊपर से बोला ये करेंगे वो करेंगे जहाँ मिलेगा उड़ा देंगे।
हाँ। अब भैया देखिए, इनकी शादी के लिए पहले से बोल रहा था कि कर लो कर लो, कहा है कि हमारी बहन जो है मानसिक रूप से कमजोर। अब शादी कर लिए तो इनको बोल रहा है कि जहां मिलेगा उड़ा देंगे। अब भैया ऐसे कैसे उड़ा देंगे? कानून का राज है ना, किसी के बाप का राज थोड़े है कि लोग को उड़ा देंगे। कौन ऐसा बोलता है, थोड़ा नाम बता दीजिए।
इनका भाई है।
नाम बताइए ना।
तो क्या नाम हरिबोल शर्मा।
हरि बोल शर्मा।
हरिबोल शर्मा रामबोल शर्मा और रामदेव शर्मा।
कहाँ, क्या इसके पिताजी का क्या नाम है?
इसके पूछे मुझे नहीं पता है।
इसके भाई यार का नाम नहीं पता कि इतना दिन में, दो साल में।
नहीं इसके पापा का नाम मुझे नहीं याद रहा।
पापा का नाम क्या है? पापा का नाम की भेल?
स्वर्गीय राजेंद्र शर्मा राजेंद्र शर्मा राजेंद्र।
आए? गजेंद्र शर्मा, अजेंद्र, राजेंद्र, राजेंद्र शर्मा बोल रही है।
हाँ।
तो भैया जो जो आदमी इनको तंग कर रहे हैं, भैया कानून के नजर में ही बात चल गया, कोई पंचायती बैठा करके।
और तीन चार गुंडा लेके आए घर पे माए बाप को परेशान कर रहा है बोला घर से खींच के सब प्राणी को मारेंगे।
अच्छा अच्छा, आपके घर में घुस रहा है?
हाँ घर में घुस रहा है बोला मम्मी पता नहीं समना के उसके गाँव के आदमी ने दो चार लड़के को लेकर आया हमारे माँ बाप को तंग कर रहा है बोला घर उजाड़ इसका भाई बोला है।
कौन कौन गुंडा को बुला रहा है हो? आज किसके साथ गुंडा को कौन बुलाया है, नाम बताइए फिर से।
राम वो क्या कहते हैं इसका मझला भाई को हरी बोल और राम बोल दोनों मिलकर।
अच्छा भैया, इनके जो भी भाई हैं इनके घर में गुंडा को घुसा रहा है तो सावधान हो जाइए, क्योंकि बाल भी बाका हुआ इन लोगों का तो कानून आपको छोड़ेगा नहीं और निश्चित रूप से आप लोगों पर केस दर्ज होगा। एक फिल्मी कहानी की तरह जहां pati patni aur साथ में dusri shadi और साथ में गुंडे, और समझ लिया कि शादी कर लिया है, अब हीरो घर जाएगा तो यहाँ पे गुंडा लोग हमला करेगा। लेकिन भैया यहाँ जो हीरो है तो उससे भी बड़ा हीरो है भैया यहाँ पे खड़ा, और कानून है उससे बड़ा हीरो, और कानून का जो भी अवहेलना करेगा उसको छोड़ा नहीं जाएगा। इसलिए इनके साथ किसी भी तरह का जाति दुर्व्यवहार होता तो इसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। लेकिन बात है अभी शादी की, और दो साल तक सोच रहे थे कि करे कि नहीं करे, करे कि नहीं करे,
क्योंकि इधर से कोई जवाब नहीं आ रही थी इसलिए नहीं कर रही।
जब अब वो नहीं दे रहे थे, आप बोल रहे हैं कि वही लटकैले थे।
क्योंकि वो उधर से जवाब नहीं आ रहा था हम बोल रहे थे तो बोलता था कर ले कर ले जब कर लिए अभी तो ये सब बहुत नाटक कर रहा है।
हम्म।
सीधा बोला जहाँ मिलेगा उड़ा देंगे।
अरे भाई जब बोलिए रहे थे कर लिया कर लिया तो कर लिया ना भैया, आपकी बहन का ख्याल रखता था कि नहीं रखता था? रोशनी कुमारी जी, तो सब आपका पहला प्यार है ये?
जी।
हम्म?
जी।
पहला प्यार है, शर्मा भी रही है। लेकिन भैया ये सारा चीज जो हो सो हो, इसमें वकील साहब का रोल अहम हो जाता है, क्योंकि कानूनन पहली पत्नी के रहते हुए दूसरी पत्नी से शादी करना, इसमें क्या कानून कहता है, थोड़ा वकील साहब आकर के समझाएंगे कि क्या हुआ है आज कोर्ट में इन लोगों को।
कोर्ट में ये लोग पहले शादी करके आए हैं।
अच्छा।
गौरी शंकर मंदिर स्टेशन रोड में ये लोग शादी किए हैं तीस तारीख को।
अच्छा।
जब सब लोग इसको परेशान करने लगा तो इन जो उदन ठाकुर हैं इनके भाई बोले कि कोर्ट से एक शपथ पत्र बना के ले आइए।
हाँ। हाँ।
तो हम आए, ये आए हम लोग के पास, तो हम लोगों ने इनका विवाह शपथ पत्र बना दिया है और फिर ये लड़का का इकरारनामा बना दिया है इस लड़की के साथ मतलब रहेंगे, जैसे कोई वो लड़की है तो उसके बारे में अब क्या किया जाएगा।
हाँ। हाँ। हाँ, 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 हम्म, हम्म,
तो लड़की का ये किए हैं शपथ पत्र बनाए और लड़की भी अपने तरफ से शपथ पत्र बना के दी है कि हमारे तरफ से कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है।
अच्छा,
पहले हमने इन दोनों का शपथ पत्र ले लिया, फिर हमने इनका विवाह शपथ पत्र बनाया है।
हाँ, अच्छा वकील साहब, जैसा कि इन लोगों को डर है कि ये सारा चीज़ सहमति से करने के बाद भी जब ये लोग घर जाएंगे तो इन लोगों के साथ कुछ गलत चीज़ हो सकता है, ऐसे में कानून कानूनन रूप से एक वकील के नाते इन लोगों को मदद मिल सकता है क्या?
हाँ बिल्कुल मिल सकता है, क्योंकि महिला जब ऐसे होता है कि कानून में है, पत्नी अगर जो कोई शिकायत करती तो दिक्कत था, पत्नी शारीरिक रूप से अक्षम है और एक पत्नी अगर जो पति को संतुष्ट नहीं कर पाती है, क्योंकि शादी विवाह होता है पति पत्नी के सुख के लिए, वो वो सुख इनको नहीं दे रही है और वो खुद इनको वो सुख देना चाहती है दूसरे के माध्यम से।
अच्छा।
वो शारीरिक रूप से बीमार है, हमने पूछा इनको, ये बताया है कि हम शारीरिक रूप से बीमार हैं, वैसा हो तो इनका मेडिकल चेकअप भी हो सकता है, आप इनको पैसा गिनने के लिए दीजिए, इनको समझ नहीं आएगा। और भी सिर्फ यही सामाजिक जो होता है, कुछ इनमें कमियां हैं जो कि ये सोच रहे हैं कि सो आगे चल के दिक्कत हो, परेशानी हो, स्वेच्छा से दोनों साथ हैं और अपना वो सहमति जब दे दी हैं तो क्या हो सकता है। ऐसे भी तो होता है अगर जो एक बच्चे नहीं होता है तो दूसरी पत्नी किया जाता है, तो पत्नी तो दोनों रहती है, ये तो कोई विरोध कर नहीं रही है।
अच्छा, मान लीजिए इनके साथ कोई भी तरह का हमला हुआ, तंग हुआ, तबाही हुआ, तो निश्चित रूप से कोर्ट का दरवाजा इनकी मदद के लिए खुला हुआ खुला हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल खुला हुआ है, वो तो इनकी पत्नी है, वो खुद ही खोल दी है, वो खुद कह रही है कि कोई भी कानूनी कार्रवाई इन पे नहीं हो सकता है, क्योंकि कानूनी कार्रवाई करने का हक सिर्फ पत्नी को है।
हाँ हाँ।
और मारा तो वो तो क्रिमिनल एक्टिविटी है, उसमें केस होगा।
नहीं, मान लीजिए कोई मारा, उसमें केस होगा।
यदि मियाँ बीवी के बीच में तो कोई तीसरा पड़ नहीं सकता है, जबकि दोनों।
हाँ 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 हाँ। निश्चित रूप से कोई भी तरह का दिक्कत होगा तो भैया केस होगा, और वकील साहब भी मदद के लिए तैयार है, सब लोग मदद के लिए तैयार है, इसीलिए कोई इनको तंग तबाह नहीं कीजिए। ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से, नहीं तो कड़ाई से इन लोगों का मदद किया जाएगा। यही सारा चीज़ है। अब इनकी शादी कोर्ट से भी हो गई है, मंदिर में, मंदिर में शादी किए थे पहले?
हाँ, मंदिर में किए।
कौन मंदिर में शादी किए थे?
गौरी शंकर मंदिर।
गौरी शंकर मंदिर में, मंदिर में शादी किए थे।
जी।
तो माला उला पहने होंगे वहाँ पे?
हाँ पहने थे।
आएं? फोटो वोटो खिंचाए थे?
फ़ोटो वोटो नहीं खिंचाए थे।
फोटो नहीं खिंचाए तो, तो खिंचाना चाहिए था ना, शादी किए तो फोटो नहीं खिंचाए थे?
नहीं नहीं, एक भी नहीं खिंचाए थे, खिंचाते लेकिन वो इनका माँ बाप से डर था मुझे, क्योंकि धमकी दे रहा है ना, इसीलिए हम कोई प्रूफ नहीं बनाए शादी का, सिर्फ कोर्ट से शादी कर ली है।
एको को नहीं? अच्छा, इसी डर से। अच्छा भैया फोटो नहीं खिंचाए, लेकिन आज तो पूरा फिल्में बना लिया अपने शादी का। क्या घर जाइएगा? घर जाना है ना अब?
जाएँगे।
जाएंगे। अब भाई लोग बोल रहा है कि मारिए देंगे ठोंठ दाब के, तो अब क्या कीजिएगा? आएं? आपको भी मार देगा, आपके दुल, दुल्हावों को कह रहा है कि मार देंगे। आएं?
हम्म।
मार देगा ना?
हम्म।
डर लग रहा है आपको भाई से?
ता।
लग रहा है ना? हाँ, इन लोगों का कुछ होता है तो इनके भाई लोग ही फंसिएगा, ये बात याद रखिएगा भैया।